हमारे युवा साथियों ने देश को एक और बड़ी खुश्खबरी दी हैं जो हम सभी को गवरों से भर देने वाली हैं इंटलिजन्स, आइडिया और इनोवेशन आज भारतिय युवाओं की पहचान है इसमें टेक्नोलोजी के कॉमिनेशन से उनकी इंटलेक्शिल प्रापर्टीज में निरंतर बढ़ोत्री हो यह अपने आप में देश के सामर्थ को बढ़ाने वाली महत्मपूर्ण प्रगति है आपको यह जानकर अच्छा लगेगा कि 2022 में भारतियों के पेटेंट आवेदन में 31 प्रतिसत से ज़्यादा की बढ़ोत्री हुई है वर्ल इंटलेक्शिल प्रापर्टी और नैशन ने एक बड़ी ही दिल्चस्प रिपोर्ट जारी की है यह रिपोर्ट बताती है कि पेटेंट फाइल करने में सबसे आगे रहने वाले टॉप टेंट देशों में भी ऐसा पहले कभी नहीं हुआ इस सांदार उपलब्दी के लिए मैं अपने युवा साथियों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं अपने युवा मित्रों को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ कि देश हर कदम पर आपके साथ है सरकार ने जो प्रशासनिक और कानूनी सुधार किये हैं उसके बाद आज हमारे युवा एक नई उर्जा के साथ बड़े पैमाने पर इनोवेशन के काम में जुटे हैं दस वस्त पहले के आंकडों से तुलना करें तो आज हमारे पेटेंट को दस गुना ज्यादा मंजुरी मिल रही हैं हम सभी जानते हैं कि पैटेंट से ना सिर्फ देश की इंट्रलेक्शल प्रापर्टी बढ़ती हैं बलकि इससे नए नए अवसरों के भी द्वार खुलते हैं इतना ही नहीं यह हमारे स्टार्ट अप्स की ताकत और ख्षमता को भी बढ़ाते हैं आज हमारे स्कूली बच्चों में भी इनोवेशन की भावना को बढ़ावा मिल रहा है अटल टिंकरिंग लेप अटल इनोवेशन मिशन कोलेजों में इंक्यूबेशन सेंटर्स स्टार्ट अप्स इंडिया अभियान ऐसे निरंतर प्रयासों के नतीजे देश वास्यों के सा हमने हैं यह भी भारत की युवाशक्ति भारत की इनोवेटिव पावर का प्रत्यक्ष उधान है इसी जोश के साथ आगे चलते हुए ही हम विख्षिद भारत के संक्रत को भी प्राप्त करके दिखाएंगे और इसलिए मैं बार बार कहता हूं जय जवान जय किसान जय विज जय अनुसंदहान